मैं हूं बभीता, certified nutritionist, welcome back to Bobby healthy food, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सुजी की चकली, जो सुजी की चकली बनाने में बहुत अस्सान है, और ये आपको दस मिन्टी में बनके तयार हो जाएगी, ये आप कोई भी घर में मेहमान भी आएंगे, आप इसको बना के तयार कर सकते हैं और यह तो हर में भी बना सकते हैं और आप अपनी जो इसे ही चाय के साथ भी आप खाएंगे तो यह बढ़िया पूरा कुरकुरे बनेगी और यह इतनी बढ़िया टेस्टी और डिलिसियस बनेगी आप इसको एक बार बनाएंगे तो आपको पताच लेगा यह कितनी बढ़िया चटपटा भी बन रही है चलिए हम रेसिपी सुरू करते हैं हम सुजी की चकली बनाने के लिए पहले सुजी का एक ब्याक्टर बनाएंगे तो इसके लिए हम ग्यास पर प्यान चड़ा देते हैं उसी में हम आध्धा कट्टरी सुजी से अच धेर सारा चकली बनाएंगे तो यह जो आध्धा कट्टरी लिए हैं इसके लिए हमको एक कट्टरी पान्नी गरम करनी जरूरी है देखिए हमने अभी एक कट्टरी पान्नी डाले हैं प्यान पे उसको पूरा पढ़िया तरी के पढ़िया से गरम करने के लिए छोड़ेंगे पान्य भी उबल रहा है हम यह आधा कप बारिक बाला सुजी लिए हैं आपके पास बारिक बाला सुजी नहीं तो आप इसको पहले ग्राइडिंग में ग्राइडिंग करके पीश सकते हैं देखिए हम धीरे-धीरे इसको डालेंगे फिर हम चलाते रहेंगे ग्यास की फ्लेम को आप लो टू मिडियम में करके करिए नहीं तो यह ज्यादा गुठली यां हो जाएंगे आप जैसे उपमा का ब्याटर बनाते हैं वह इसे ही यह बना के तयार किजिए यह हमारी दो मिंटी में बनके तयार हो जाती है देखिए अभी यह प्यान को छोड़ने लगा है अब हम ग्यास को बंद कर देते हैं देखिए अब भी हमारा यह दो बनके तयार हो गई है अब हम इसको एक बड़े पत्ते लेपे हो या आपके पास जो भी बड़े बरतन है उसी में निकाल दीजिए देखिए अब हम इसको निकाल देते हैं कि यह जो चकली बनेगी आज इतनी बढ़िया कुरकुरे बनेगी आप बनाने के बाद चानेगे कि यह चकली खाने में कितनी बढ़िया लगती है यह पूरा मुह में भूल जाने वाले चकली है देखिए अब भी हम इस ब्याटर में तीन चमच गीड डालेंगे आप इसमें गीड डाल सकते हैं नहीं तो आप बटर डालके भी बना सकते हैं देखिए अब ही यह बहुत गरब है तो पैचुला में उसको कर रहे हैं अब हम इसमें एक चमच नमक डाल देते हैं आप सुआप के ही सबसे नमक डाल लिए उसको कलर लान्य के लिए आधा चमच से भी थोड़ी कम हल्दिका पाउडर एक चमच धन्या पाउडर एक चमच लाल मिर्ची पाउडर आधा चमच काली मिर्ची पाउडर दो बड़े चमच सफेत बाले तील एक अधा चमच अजबाईन इसको हम हाथ में क्रोस कर लेते हैं तो इसका खुश्बू बढ़िया आएगी तो फोटेबल स्पून हींग अब हम यह चीज को मिला लेते हैं फिर हम इस ब्याक्टर में हमने आधा कप सुझी लिए थे इसके लिए एक कप चावल का आध्टा लिए हैं इसका सही में जर्मेंट हैं हम इसमें कुछ पानी नहीं डालेंगे यह जो आटा है उसी को डालके दिरे-धिरे उसको एक डोव बनाएंगे आपको लगेगा तो बीच में तो थोड़ी आप गरम पानी डाल सकते हैं कि अब भी हम इसको हाथ से मिला लेते हैं सुझी में जितना मस्चर है यह इसको पानी नहीं लगती है देखे हम इसका एक अच्छी डोव बना लेते हैं आप यह मेजर्मेंट पर करेंगे तो आपको पूरा सही चकली बनके तयार हो जाएगी हमको ज्यादा हाड नहीं कि पहुँच ज्यादा मूलाय में इसे डो नहीं चाहिए हमको वैसे मीडियम जैसे वह डो होती है ज्यादा नरम नहीं कि ज्यादा कड़क नहीं वैसे ही डो बनानी है मेरी चैनल पर दूसरा भी जो चकली है वो सब भी है जो पोहे की चकली है और चावल की पूरा चावल की चकली है वैसे ही में चकली का दो रेसिपी है आप जाके मेरी चैनल पर पी और चकली का रेसिपी भी देख सकते हैं कि देखिए फ्रेंट्स हमको पानी थोड़ी सी भी नहीं लगी जितनी हमारी ये सुझी थी उसी में ये पूरा हो गई है सुझी में ज्यादा मस्चर होते हैं तो जितना हमने चावल की आठाड़ा ले उसी में ये पूरा सुझी लग गई कि दीऊश् bizarre ब्याक्टर अभी पूरा बनके रड़ी हो गयी ये इतनी सॉप्ट हो गई सुप्ट दो रहना जरूरी हे तो बनना तो समच हमारा ये पूरा जैसे कांग्ते जैसे बनके तयार होगी को अब होब्य हम इसको पांस विंटी ड़क के इस देते हैं पांच मिनटी के बाद हम इसको बनाएंगे देखिए अभी हम हमारा चकली मेकर को ओयल से ग्रीज कर लेते हैं हमारा आट्टा को भी चेक कर लेते हैं ओ कैसे हो यह देखिए आट्टा अभी पूरा बड़ी है तरिके से फूल गई है हमें इसे ही उसको एक सिल्लिंड्रिकाल सेब दे के बनाएंगे यह थाली के ऊपर हम इसको चकली बनाएंगे आप चाहे तो पेपर से भी बना सकते हैं देखिए हम पहले थाली को थोड़ा ग्रीज कर लेते हैं तो निकलने में तकलीप नहीं होगी देखिए हम थाली के ऊपर पूरा अच्छी तरह ग्रीज कर लिए देखिए अभी हम यह चकली में कर पे यह जो आटा है उसी को डालेंगे हम इसको अच्छी तरह प्याट कर लेंगे इसमें कुछ ए आर जैसे नहीं रहेगी देखिए एसे ही आप पूरा भर दीजी देखिए अभी हम चकली बना ना सुरू करते हैं देखिए अभी हो गई है अब हम इसको लास्ट का इसे पुरा दबा के सील करतेंगे नहीं तो खूल जाएगे वह पेहेले का सील करेंगे और लास्ट का करते हैं जो इसे ही हम सारे बना लेते हैं देखिए अब भी हम आपाना तेल को गरम कर लेते हैं देखिए हमारा इसे ही सारे चकली आप बना के तलिए देखिए तेल को अच्छी तरह गरम होने के लिए छोड़ेंगे पूरा अच्छी तरह गरम हो जाएगी उसके बाद हम इसको तलेंगे देखिए फ्रेंट्स हम चेक कर लेते हैं तेल भी गरम होई है कि नहीं एक छोटा सा डालेंगे दखेंगे देखिए तेल इतना गरम होना जरूरी है यह बाबल सूठ रही है इसका मतलब तेल गरम हो गई है देखिए एसे ही हम एक चप्ली को इसे ही डाल देंगे तेल पे अब ही हम ग्यास की फ्लेम को थोड़ा कम कर लेते हैं अब हम यह चप्ली को उलट पालट नहीं करेंगे नहीं तो यह खूल जाएगी हम थोड़ा इन्तिजार करेंगे वह थोड़ा हो जाते के पाद उसको हम टॉर्न करेंगे करेंगे देखिए अब भी यह थोड़ी उपपर उठ रही है इसी टाइम हम इसको टॉर्न कर लेते हैं करेंगे देखिए हमारा यह चकली अभी तल गई है यह इसका कॉलर चेंज हो गई है तो अब भी हम इसको एक प्लेट में निकाल देते हैं देखिए यह कितनी बढ़िया बनके तयार हो गई है देखिए कितनी बढ़िया साँ उड़ा रही है अब हम दूसरा डाल देते हैं इसे ही हम सारे शक्ली बना के तयार कर देते ही आ यह देखिए प्रेंड्स हमारा अध्या कप सुझी में डेर सारा चक्ली बनके तयार हो गई है देखिए आप एक बार इसको बनाएंगे तो आप जान पाएंगे ये कितनी बढ़िया बनके तयार हो गई है देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूं देखिए ये कितनी बढ़िया देखिए पुरा क्रिस्पी बनिये देखिए आपको आवाज आ रही होगी देखिए देखें कितनी देखें पूर आप क्रिस्पी बनिए आप एक बार इसको बनाएंगे तो आप जानपाएंगे ये बनाने में पहुत आस्त्सान है और ये बनने में भी पूरा कांटे जाई से बनके तयार हो गई है देखिए पूरा कांटे जैसे बन बनते हैं वैसे ही यह बनके तयार हो गई है आप इसको ऐसे ही कुछ भी तोहर में बना सकते हैं नहीं तो ऐसे ही आप चाय के साथ इसको खाएंगे तो यह पड़ी यह मज़ेदार लगेगी आप फ्रेंड्स यह आप इसको यह रेसिपी आप एक बार बनाएंगे तो पूरे पहले से लाश्ट का पूरे देखेंगे तो आपको पता चालेगा यह रेसिपी बनने में कितने बढ़ी आ इजी तरीके से में बता रही हूं और बनने यह बढ़ी आ कुरकुरे बनके तयार हो जाती है को रेसिपी अच्छी लगी तो आप नोटिफिकेसंस मिल जाएंगे तो आप मेरे सारे वीडियो देख पाएंगे तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक नौई रेसिपी के साथ बाई बाई